Aadhar Card Download कैसे करें, इस वीडियो में आपको कंप्लीट दिखाएंगे कि न्यू वेबसाइट में Aadhar Card Download कैसे होता है enrollment नंबर से। आपको enrollment नंबर से Aadhar Card Download करके दिखाएंगे, साथ में आधार नंबर से भी डाउनलोड करके दिखाएंगे। अभी हो क्या रहा है, जब से ये न्यू वेबसाइट लॉन्च हुआ है, enrollment नंबर से जो है, मतलब जो पर्ची मिलता है नया Aadhar Card बनाते हो, उस पर्ची के नंबर से Aadhar Card Download बहुत सारे लोग नहीं कर पाते हैं। इसके रिलेटेड काफी दिनों से मेरे पास कमेंट आ रहा था, जिसके कारण ये वीडियो मैं लेके आया हूं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट में आना है आपको, यूआईडीए के ऑफिशियल वेबसाइट में। फिर यहाँ पर आपको माय आधार लिख के मिल जाता है। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है डाउनलोड आधार, फिर चेक स्टेटस भी यहीं से कर सकते हो। तो हम डाउनलोड आधार में जैसे ही क्लिक करेंगे, एक न्यू पेज में लेके जाता है, मतलब नया वेबसाइट जो बनाया गया है यूआईडी के तरफ से, इस वेबसाइट में लेके आता है। यहाँ पर देखो, अगर आपके Aadhar Card में कुछ सुधार करना चाहते हो तो वो भी हो जाता है। अगर आपके Aadhar Card में मोबाइल नंबर लिंक है तो यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन है, लॉगिन करके Aadhar Card भी सुधार कर सकते हो। इसके रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो बना चुकी है, अगर आप नहीं देखे हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे वो वीडियो, आप देख लीजिएगा। तो देखिए, डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड आधार, फिर ऑर्डर पीवीसी, यहाँ सभी कुछ ऑप्शन मिल जाता है। जो भी चीज यहाँ पर आपको वो सुविधा अवेलेबल था, वो सारा सुविधा यहीं पर आपको देखने को मिल जाता है। तो डाउनलोड करने के लिए क्या करेंगे, हम ये डाउनलोड आधार में क्लिक करेंगे। अगर आपके पास मोबाइल है तो मोबाइल में भी यही काम कर सकते हो, मोबाइल का कोई भी ब्राउजर खोल के, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन आ चुका है कि आधार नंबर देना है तो आधार नंबर डालो। अगर enrollment नंबर है आपके पास, सिर्फ enrollment id है, मतलब पर्ची में जो पर्ची मिलता है Aadhar Card बनाने जाते हो आप, और वहाँ जो पर्ची देता है वो पर्ची में नंबर होता है, वो नंबर डालो और डाउनलोड करो, या फिर वर्चुअल आईडी से भी डाउनलोड कर सकते हो। ये तीनों ऑप्शन आपको यहाँ पर दे दिया गया है। आप इन तीनों में से कोई भी एक सिलेक्ट करो जो भी आपके पास है, और वो नंबर डाल के एक कैप्चा डाल के सेंड ओटीपी में क्लिक करके डाउनलोड कर लो। तो चलिए हम enrollment नंबर से डाउनलोड करके दिखाएंगे, क्योंकि enrollment नंबर से बहुत सारे लोग बता रहे हैं कि डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर एंटर enrollment नंबर में हम जो भी enrollment नंबर है वो डाल देते हैं। तो इसका जो नंबर है टोटल डाल लेते हैं। देखिए यह नंबर डालने में, यहीं पर नंबर डालने में ही कुछ डिफरेंट है। यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे, हम समझाने की कोशिश करेंगे। यहीं पर अगर आप सही डालते हो तो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे कि नंबर डाल देते हैं पहले, देखो enrollment नंबर डाल चुके हैं, ठीक है, जो जो कि चौदह डिजिट का होता है, मतलब चौदह संख्या का होता है, वो नंबर हम डाल चुके हैं। लेकिन उसके बाद उसके बाद क्या होता है, ईयर्स डालना पड़ता है, मतलब दिन, महीना, मतलब डेट, मंथ और साल, ये डालना पड़ता है। लेकिन आपके enrollment नंबर में जो है, मतलब enrollment के पर्ची में जो है वो स्टार्टिंग कैसे होता है जानते हो, मतलब पहले दिन का होता है, जैसे तारीख होता है, फिर महीना होता है, फिर साल होता है। लेकिन यहाँ उसका उल्टा डालना है, ठीक है। जैसे कि हम पहले साल डाल देते हैं, 2020 लिखा हुआ है, 2020 साल डाल दिए।
लास्ट में, फिर महीना है जीरो वन मतलब जनवरी, और दिन है मतलब तारीख है सोलह, तो ये हम डाल दिए, ये उल्टा डाल दिए, ठीक है। अब enrollment पर्ची में देखोगे वो सीधा है, मतलब पहले तारीख होता है, फिर महीना होता है, फिर साल होता है, तो यहाँ आपको उल्टा डालना है, ठीक है। फिर उसका बाद जो टाइम होता है, जो टाइम होता है वो सही डालना है, जैसे लिखा हुआ है पर्ची में वो सही डालना है। तो चलिए हम डाल देते हैं जैसे लिखा हुआ है वो सही। यहाँ पर देखो मैं टोटल चीज डाल चुका हूँ, सिर्फ यहाँ डिफरेंट क्या था, तारीख, महीना और साल, ये उल्टा डालना पड़ता है यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ कैप्चा डाल देते हैं और डाउनलोड करके दिखाते हैं। यहाँ पर देख सकते हो ये कैप्चा भी डाल चुके हैं, सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे। जैसे सेंड ओटीपी में क्लिक करोगे आपके यहाँ पर देख सकते हो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में बता रहा है कि इस OTP successfully dispatched to your Aadhaar registered mobile number, मतलब जो आपका Aadhar Card में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें ओटीपी भेज दिया गया है। अब वो ओटीपी डालेंगे और वेरीफाई में क्लिक करके डाउनलोड करेंगे। तो देख लेते हैं मोबाइल में ओटीपी आ भी चुका है, हम यहाँ पर डाल भी देते हैं। यहाँ ओटीपी डाल चुके हैं, वेरीफाई डाउनलोड में क्लिक करेंगे। जैसे ही वेरीफाई डाउनलोड में क्लिक करोगे ये थोड़ा सा कुछ इस तरह प्रोसेस लेगा और यहाँ पर देख सकते हो साइड में डाउनलोड हो चुका है और यहाँ पर बता रहा है congratulation your Aadhaar card has been successfully download. अब यहाँ पर बता रहे हैं पासवर्ड क्या होगा, मतलब जो भी पीडीएफ डाउनलोड होता है उसमें एक पासवर्ड होता है, तो पासवर्ड वो भी यहाँ पर बता के रखा है एग्जाम्पल में। यहाँ पर देखो एग्जाम्पल योर नेम, अगर आपका नाम अनीश कुमार है तो अनीश कुमार में आप सिर्फ चार अंक आपको उठा लेना है, ठीक है, मतलब चार कैरेक्टर उठा लेना है, जैसे ए एन आई एस, बस इतना ही उठाना है। नाम कितना भी बड़ा हो पहले का चार कैरेक्टर आपको उठाना है, फिर आपका जन्म साल देना है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो दिख ये पासवर्ड बना के यहाँ पर दिया है। तो चलिए हम ओपन करके भी आपको दिखा देते हैं Aadhar Card जो अभी डाउनलोड किए, इसमें डबल क्लिक करते हैं, यहाँ पासवर्ड मांग रहा है, तो इसका जो भी नाम है उसका फर्स्ट चार अंक यहाँ पर डाल देंगे, मतलब मतलब फर्स्ट का चार कैरेक्टर यहाँ पर डाल देंगे और कैपिटल में आपको डालना है, ठीक है। और इसका जन्म साल डाल देंगे उसके बाद, और यहाँ सबमिट में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखो उसका Aadhar Card खुल गया जिसका अभी हम डाउनलोड किए हैं। हालांकि ब्लर कर दिए हैं, Aadhar Card दिखा नहीं सकते हम यूट्यूब पे। तो कुछ इस प्रकार से enrollment नंबर से आप डाउनलोड कर सकते हो। अब चलिए हम आधार नंबर से भी एक बार डाउनलोड करके दिखा देते हैं आपको। अगर आधार नंबर आपके पास है सिर्फ और अपडेट वगैरह किए थे तो आप आधार नंबर से कैसे डाउनलोड करोगे। देखो अगर आपका Aadhar Card आपने अपडेट किए हैं तो सिर्फ आधार नंबर से ही आप डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर देखो डाउनलोड का ऑप्शन है, फिर से आपको डाउनलोड ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा। फिर यहाँ पर सेलेक्ट करने के ऑप्शन में आपको आधार नंबर सेलेक्ट करना है और आधार नंबर देना है। फिर यहाँ पर ये जो कैप्चा दिख रहा है, ये कैप्चा यहाँ पर आपको फिलअप करना है। जैसे जैसे यहाँ पर लिखा है वैसे ही आपको भरना है। जैसे नाइन है, फिर स्मॉल में बी है, फिर स्मॉल में ओ है, फिर स्मॉल में टी है, फिर कैपिटल में एक्स है, फिर कैपिटल में बी है। तो ऐसे डाल दिए। अब यहाँ सेंड ओटीपी में क्लिक करोगे। अब जैसे ही सेंड ओटीपी में क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो ये फिर से ओटीपी भेज दिया है। अब जैसे यहाँ पर ओटीपी हम डालेंगे, वेरीफाई डाउनलोड में क्लिक करेंगे, ये डाउनलोड हो जाएगा। चलिए एक बार ये भी डाउनलोड करके दिखा देते हैं, क्योंकि बहुत लोग जो है अपना Aadhar Card सुधार किया है। अगर पर्ची खो भी जाता है तो आप सिर्फ आधार नंबर से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ देखिए, लेकिन आपके Aadhar Card में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, यहाँ पर याद रखोगे। वेरीफाई में क्लिक करते हैं, फिर से यहाँ पर देखोगे ये डाउनलोड हो जाएगा। तो न्यू वेबसाइट यहाँ पर देखो डाउनलोड हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेसन सक्सेसफुली डाउनलोड। तो आप न्यू वेबसाइट में कुछ इसी प्रकार से आप अपना Aadhar Card डाउनलोड कर सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना, साथ में चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते फिर एक नए वीडियो में नए के साथ, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय।